नमस्ते, मैं हूँ Ashutosh. आपने साइकिल पर plastic के ऐसे टुकड़े लगे हुए ज़रूर देखे होंगे। क्या आपने सोचा है कि इन्हें साइकिल पर क्यों लगाया जाता है? अक्सर ये चमकते हुए नहीं दिखते हैं, लेकिन कभी-कभार ये बहुत ज़्यादा चमकते हैं। तो क्या इनमें से रोशनी निकलती है? कई बार आपने सड़कों पर जो ट्रैफिक के साइन बोर्ड होते हैं उनको भी चमकते हुए देखा होगा, और कई बार गाड़ियों पर भी चमकीली पट्टियां लगी हुई होती हैं। इन सभी वस्तुओं को retro reflector कहते हैं और इनका संबंध कुछ बहुत सरल लेकिन रोचक विज्ञान से है, साइकिल से लेके आसमान में चंद्रमा तक और द्वितीय विश्व युद्ध तक। आज हम इन्हीं के बारे में समझेंगे। अक्सर किताबों में परावर्तन के और प्रकाश के नियमों को पढ़ते हुए ये लगता है कि इनका सामान्य जीवन से कोई लेना देना ही नहीं है, लेकिन इन्हीं सरल विज्ञान के नियमों का इस्तेमाल करके वैज्ञानिक और इंजीनियर हमारे दैनिक जीवन की बहुत सी ज़रूरतों और समस्याओं का समाधान भी निकालते हैं। शीशा बनाने के लिए कांच के एक टुकड़े के पीछे चांदी या एल्यूमिनियम की पतली सी परत चढ़ाई जाती है और फिर उसके ऊपर पेंट लगा देते हैं ताकि उसकी सुरक्षा हो, और इस तरह से एक शीशा बन जाता है। तो retro reflectors को समझने के लिए हम पहले एक शीशे का इस्तेमाल करेंगे और उस पर एक लेज़र चमकाएंगे। लेज़र का पाथ देखने के लिए हम धूप या अगरबत्ती का धुआं इस्तेमाल करेंगे। आप देख सकते हैं कि लेज़र की बीम जिस एंगल पर शीशे पर पड़ रही है, परावर्तन के बाद उसी एंगल से दूसरी ओर से निकल रही है। भले ही आप लेज़र का एंगल बदल दीजिए, परावर्तित रोशनी का एंगल उसी के बराबर होगा। यह परावर्तन का मूलभूत नियम है, जिसे कहते हैं कि angle of incidence और angle of reflection दोनों बराबर हैं। तो जिस दिशा से लेज़र आई, शीशे पर परावर्तन के बाद वह दूसरी दिशा में चली गई। मैं अगर चाहता हूं कि लेज़र की बीम वापस लेज़र की तरफ ही आ जाए, तो ऐसा सिर्फ एक स्थिति में हो सकता है जब लेज़र शीशे पर शून्य डिग्री पर चमके। इसे शून्य डिग्री इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अक्सर हम सतह से 90 डिग्री पर, सतह से परपेंडिकुलर जो रेखा है उससे एंगल को नापते हैं। तो इस लेज़र का उस रेखा से जो एंगल है वो शून्य डिग्री है। अगर मैं उस एंगल को इसकी सतह से नापूं तो यह एंगल 90 डिग्री हो जाएगा। अब मैं इस शीशे से एक और शीशा चिपका दूंगा जो इससे 90 डिग्री पर है और मैं फिर से इस पर लेज़र चमकाऊंगा। आप पाएंगे कि अब मैं किसी भी दिशा से लेज़र चमकाऊं, वह परावर्तन के बाद वापस उसी दिशा में वापस आ जाती है। यानी आने वाली किरण और परावर्तित किरण दोनों एक दूसरे के पैरेलल हैं। हम गणित से यह साबित कर सकते हैं कि ये दोनों किरणें एक दूसरे के पैरेलल थी। ये हमारे दो शीशे हैं जो हमने 90 डिग्री पर जोड़े हैं और हम इस पे जब लेज़र चमका रहे हैं तो वापस लौटने वाली जो बीम है वो आने वाली बीम के पैरेलल है और यही हमको गणित से प्रूव करना है। तो हम इस तरफ से पहले लेज़र की बीम बनाएंगे तो इस तरह हमारी बीम अंदर आती है। जहाँ पर ये पहले मिरर से टकरा रही है, वहाँ हम मिरर की सतह से 90 डिग्री पर एक रेखा खींचते हैं, जिसे नॉर्मल बोलते हैं। परावर्तन के नियम से हम जानते हैं कि यह जो एंगल है, इसे हम एंगल ऑफ इंसिडेंस बोलते हैं और इसे मैं ए नाम दे रहा हूँ। तो परावर्तन का नियम कहता है कि एक प्लेन मिरर में या किसी भी मिरर में इंसिडेंस रे अगर जिस एंगल पर आती है तो reflection के बाद वह उसी एंगल पर रिफ्लेक्ट हो जाती है। तो मैं ए एंगल पर ही एक और रे बनाता हूँ। तो ये पहली रे इससे टकरा के इस तरह बाहर निकलेगी और ये एंगल ऑफ reflection भी ए होगा। जैसा मैंने कहा था कि ये जो नॉर्मल है वो शीशे से 90 डिग्री पर है और क्योंकि ये reflection का एंगल ए है, इसलिए ये जो एंगल होगा ये 90 माइनस ए होगा। और क्योंकि हमारे दोनों शीशे 90 डिग्री पर जुड़े हैं और ये हमारा एक ट्रायंगल बन रहा है, तो ये बचा हुआ एंगल कितना होगा? इसके लिए हम क्या करेंगे, 180 में से ये 90 डिग्री घटाएंगे और फिर ये एंगल भी घटा लेंगे जो कि 90 माइनस ए है। तो इस तरह से ये हमको मिलेगा ए, यानी कि ये जो एंगल है ये ए है। अब जब ये रे दूसरे मिरर से टकराती है तो वो यहाँ से भी रिफ्लेक्ट होगी और वो एंगल जानने के लिए हमको यहाँ भी एक नॉर्मल बनाना पड़ेगा जो इस मिरर के परपेंडिकुलर होगा। तो उसको मैं इस रेखा से दर्शाता हूँ। ये जो रेखा है ये इसके परपेंडिकुलर है और क्योंकि ये परपेंडिकुलर है तो ये जो पूरा एंगल है ये 90 डिग्री है और यह एंगल क्योंकि ए है इसलिए यह एंगल होगा 90 माइनस ए डिग्री। और जिस एंगल पर ये बीम इस पर पड़ रही है वह इंसिडेंस एंगल होगा 90 माइनस ए, तो उतने ही एंगल पर ये इस मिरर से रिफ्लेक्ट होगी। तो अब मैं यहाँ पर एक रिफ्लेक्टेड रे बनाऊंगा। तो इस तरह ये बीम इस मिरर से टकरा के बाहर को निकलेगी और यह जो एंगल होगा ये reflection एंगल है और यह भी 90 माइनस ए के बराबर होगा।
तो जैसा कि हम कह रहे थे कि यह बीम जो अंदर आई और यह बीम जो आखिरकार वापस गई, ये दोनों पैरेलल हैं। और पैरेलल लाइंस की प्रॉपर्टी होती है कि अगर ये दो लाइंस पैरेलल हैं तो उनके अंदर का ये जो एंगल है, यानी कि ये वाला एंगल और ये वाला एंगल, इन दोनों को अगर मैं जोड़ दूं और उनका जोड़ 180 डिग्री आता है तो हम कह सकते हैं कि वो दोनों रेखाएं पैरेलल होंगी। तो चलिए इस एंगल को और इस एंगल को जोड़ते हैं। तो यह एंगल है A plus A, A plus A, और यह एंगल है 90 minus A plus 90 minus A। तो A plus A में मैं जोड़ दूंगा 90 माइनस ए और फिर से 90 माइनस ए। तो इस पूरे को अगर हम सम करेंगे तो हम देख सकते हैं कि यहाँ एक ए है और यहाँ माइनस ए है, तो ये कैंसिल हुआ, और ये प्लस ए और ये माइनस ए, ये भी कैंसिल हुए। तो बचा 90 प्लस 90 जो कि हुआ 180 डिग्री। तो इन दोनों एंगल्स का सम आ गया है 180 डिग्री, और इस तरह ये प्रूव होता है कि ये रेखा और ये रेखा आपस में पैरेलल हैं। हम यह भी गणित से साबित कर सकते हैं कि अगर दो शीशे एक दूसरे से x डिग्री के कोण पर लगे हुए हों तो परावर्तन के बाद जो किरण लौटेगी वो 2x डिग्री पर वापस लौटेगी, और इसे मैं आपके लिए होमवर्क के लिए छोड़ देता हूँ। तो इस प्रमाण के आधार पर हम कह सकते हैं कि हमारे जो दो शीशे थे वो एक दूसरे से 90 डिग्री पर जुड़े हुए थे, इसलिए परावर्तन के बाद जो किरण थी वो 180 डिग्री पर वापस लौटी और वो दोनों समानांतर थी। लेकिन इसमें एक दिक्कत भी है, आने वाली किरण और वापस परावर्तित होकर आने वाली किरण दोनों समानांतर तभी होती हैं जब वो एक ही तल यानी एक ही प्लेन पर हों। आप देख सकते हैं कि जब मैं लेज़र को तिरछा करता हूं तो परावर्तित किरण लेज़र की ओर वापस नहीं आती है। इस समस्या के समाधान के लिए हम तीसरा शीशा लेते हैं और उसे पहले दो शीशों से 90 डिग्री पर लगा देते हैं, और ऐसा करने से हमें कुछ ऐसी चीज़ मिलती है। यह एक क्यूब का एक कोना है और ये तीन उसके तीन फेसेस हैं जो उस कोने पर मिल रहे हैं। अब मैं इस पर कहीं से भी लेज़र चमकाऊं तो परावर्तन के बाद रोशनी वापस लेज़र की तरफ ही आएगी। आप देख सकते हैं कि मैं किसी भी दिशा से लेज़र चमका रहा हूं, अगर वह तीनों शीशों पर पड़ती है तो वापस लेज़र की ओर ही आती है।
इस सरल सी चीज़ को corner cube retro reflector कहते हैं। कॉर्नर क्योंकि हमारे पास क्यूब का एक कॉर्नर है और ये क्यूब है, और रेट्रो का मतलब होता है पीछे। तो retro reflector मतलब कि ऐसी वस्तु जो रोशनी को वापस उसी दिशा में परावर्तित कर दे जहाँ से वो आई थी। retro reflector में रोशनी कैसे परावर्तित हो रही है उसको हम इस एनिमेशन से समझ सकते हैं। इसको आप एक बॉल से भी समझ सकते हैं। आप एक ऐसे कोने पर जाइए जहाँ तीन दीवारें मिल रही हों और इस बॉल को वहाँ फेंकिए, तो आप देख सकते हैं कि तीनों कोनों से टकराने के बाद बॉल मेरी ओर ही वापस आ जाती है। तो वापस चलते हैं अपनी साइकिल के पास। साइकिल पर plastic के जो ये टुकड़े लगे होते हैं ये भी retro reflectors होते हैं। ये retro reflectors बहुत सारे छोटे-छोटे corner cube reflectors से बने हुए होते हैं। तो जब किसी गाड़ी की हेडलाइट की रोशनी इस retro reflector पर पड़ती है तो वो वापस हेडलाइट की दिशा में परावर्तित हो जाती है। इस retro reflector पर रोशनी कहीं से भी पड़े वो वापस उस रोशनी की दिशा में ही लौट जाएगी और ड्राइवर को दिख जाएगा कि सामने कोई साइकिल है। इसीलिए ये retro reflector हमेशा चमकते हुए नहीं दिखते हैं, क्योंकि हम उस दिशा से नहीं देख रहे होते हैं जहां से इस पर रोशनी पड़ रही है। जैसे कि अगर मैं इस retro reflector पर ये टॉर्च चमकाऊं और मैं उसे यहाँ नीचे से चमकाऊं तो ये मेरे कैमरे को बहुत ज़्यादा चमकता हुआ नहीं दिखेगा। अब मैं अपनी टॉर्च अगर कैमरे के लगभग सामने ले आऊं तो आप देख सकते हैं कि ये बहुत ज़्यादा चमकने लग गया है, क्योंकि अब इससे जो रोशनी आ रही है वो कैमरे की दिशा की ओर से ही आ रही है और टकराने के बाद वापस वो कैमरे की ओर जा रही है। तो कभी आपको किसी retro reflector को चमकता हुआ देखना है तो जब रोशनी थोड़ी कम हो, एक टॉर्च या अपने फ़ोन की फ्लैशलाइट जला लीजिए और उसे अपने आँखों के पास लाके उस retro reflector पर चमकाइए, तो आपको वो retro reflector ज़रूर चमकता हुआ दिखाई देगा, अगर वो ख़राब नहीं है तो। अगर आप ध्यान से सोचें तो आपके मन में एक और सवाल ज़रूर आएगा। एक गाड़ी में उसकी हेडलाइट और ड्राइवर की आंखों के बीच तो दूरी होती है, तो अगर एक retro reflector रोशनी को वापस हेडलाइट की दिशा में ही लौटा दे रहा है तो ड्राइवर को वो कैसे दिखेगा? दरअसल जो retro reflector बनाए जाते हैं वो एकदम परफेक्ट नहीं बने होते हैं, इसलिए उन पर पड़ने वाली रोशनी बिल्कुल रोशनी की दिशा में ही वापस नहीं लौटती है, बल्कि थोड़ी सी फैलती भी है, इसलिए वो ड्राइवर की आंखों तक पहुंच जाती है। और साथ ही जब retro reflector बहुत दूर है तो भले ही वो कम एंगल पर वापस लौटे, लेकिन ज़्यादा दूरी के कारण वो ड्राइवर की आंख तक पहुंच जाती है।
इसका मतलब यह भी है कि ऐसी गाड़ियाँ जिनमें हेडलाइट और ड्राइवर के बीच की दूरी ज़्यादा है, जैसे कि बस, ट्रक या बड़ी एसयूवीज़, उनमें retro reflector की रोशनी उतने अच्छे से ड्राइवर को नहीं दिखाई देगी। आपकी साइकिल के retro reflectors अलग-अलग दिशा से आने वाली गाड़ियों को दिखें, इसलिए वो बिल्कुल फ्लैट नहीं बनाए जाते हैं और उनके जो सरफेसेस हैं वो थोड़े एंगल पर झुके हुए होते हैं। इस corner cube reflector का इस्तेमाल और भी कई जगह होता है, जैसे कि गाड़ियों पर लगाए जाने वाली ये चमकीली टेप में भी बहुत सारे छोटे-छोटे corner cube retro reflector होते हैं। अगर हम इस चमकीली टेप को नज़दीक से देखें तो हमें इसमें भी ऐसे बहुत सारे corner cube retro reflector दिखेंगे। तो इसको नज़दीक से देखने के लिए हम एक जुगाड़ू माइक्रोस्कोप बनाते हैं जो हमारे स्मार्टफोन पर लगेगी। टॉय लेज़र का आप अंदर से लेंस निकाल लीजिए और मॉडलिंग क्ले या आटा लेके उसके चारों तरफ छल्ला बना लीजिए। अब उसको अपने स्मार्टफोन के कैमरे पर लगा लीजिए और आपकी जुगाड़ू माइक्रोस्कोप तैयार हो गई है। इस जुगाड़ू माइक्रोस्कोप से अगर आप ये चमकीली पट्टी को देखेंगे तो आप बहुत सारे छोटे-छोटे retro reflectors पाएंगे। इसको और अच्छे से देखने के लिए हमने इस टेप का एक टुकड़ा माइक्रोस्कोप के नीचे रखा और हमें ये बहुत सुंदर चित्र दिखा। इस टेप की माइक्रोस्कोप वाली फ़ोटो में आपने देखा होगा कि हमें इस corner cube reflector के जैसे चौकोर फेस नहीं दिख रहे हैं, वो छोटे-छोटे ट्रायंगल से मिलकर बना हुआ है। दरअसल वो छोटे ट्रायंगल्स भी corner cube reflector ही हैं। अगर आप इस क्यूब के हर स्क्वायर फेस को डायगोनल से आधा काट दें तो हमें दिखने में वो ट्रायंगल दिखेगा, लेकिन वो फिर भी इसी क्यूब का हिस्सा है और वो फेसेस काटने के बाद हमें वो कुछ ऐसा दिखेगा। आप देख सकते हैं कि ये दोनों एक क्यूब का ही हिस्सा हैं और ये जो ट्रायंगल से बना हुआ retro reflector है यह भी corner cube retro reflector ही है, लेकिन अब ये कम मटेरियल इस्तेमाल कर रहा है और कम एरिया घेर रहा है। सड़कों पर भी जब हेडलाइट चमकने पर कुछ साइन बोर्ड्स बहुत चमकते हैं तो उनमें भी इन टेप की तरह बहुत सारे छोटे-छोटे retro reflectors लगे होते हैं। एक साइन बोर्ड की फ़ोटो अगर मैं आपको जूम करके दिखाऊं तो आप देख सकते हैं कि इसमें भी टेप की तरह छोटे-छोटे retro reflector हैं। तो अगर आपको कोई ऐसा साइन बोर्ड दिखे तो आप सावधानी से उसके पास जाएं और फ़ोटो लेके जूम करके देखने की कोशिश करें कि क्या आपको उसमें retro reflectors दिख पा रहे हैं या नहीं। इन corner cube retro reflectors का इस्तेमाल द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान भी किया गया। युद्ध के दौरान ब्रिटेन की वायुसेना को ज़रूरत पड़ी कि वे दुश्मन के इलाके में अपने छोटे जहाज़ों को लैंड करवाएं।
ऐसा वो सिर्फ रात के समय ही कर सकते थे ताकि उनके जहाज़ को दुश्मन देख ना सके। इसके लिए उन्होंने ज़मीन पर एक रनवे बनाई और बहुत सारे ऐसे corner cube retro reflectors को रनवे के दोनों तरफ रख दिया। हवाई जहाज़ का पायलट जब रात में आता था तो वह अपने माथे पर एक फ्लैशलाइट पहनता था। इस फ्लैशलाइट की रोशनी ज़मीन से तो दुश्मन को दिखाई नहीं देती थी, लेकिन पायलट जब ज़मीन पर देखता था तो वो बहुत सारे retro reflectors से चमकती हुई रोशनी वापस उसके पास आती थी और उसे पता चल जाता था कि रनवे कहाँ है। और इस तरह वो अपना हवाई जहाज़ वहाँ लैंड कराता और जब वो हवाई जहाज़ लौट जाता तो उन corner cube reflectors को वहाँ से हटा देते और दुश्मन को पता भी नहीं चलता कि यहाँ पर कोई एक रनवे भी थी। आपको यह जानकर हैरत होगी कि ये कमाल का retro reflector आसमान में चार लाख किलोमीटर दूर हमारे चाँद पर भी मौजूद है। उन्नीस सौ उनहत्तर में जब नासा ने पहली बार चंद्रमा पर एस्ट्रोनॉट भेजे तो वापस आने के वक्त उन्होंने कई सारे उपकरण चाँद पर ही छोड़ दिए जो अभी भी वहीं हैं। उनमें से ये corner cube retro reflector भी है। चाँद पर मौजूद retro reflector कुछ ऐसा दिखता है। यह एक पैनल है जो बहुत सारे छोटे-छोटे retro reflectors प्रिज्म से बना हुआ है। धरती पर कुछ देशों में खास ऑब्जर्वेटरी हैं जो यहाँ से चंद्रमा पर एक लेज़र लाइट चमकाती हैं। यह लेज़र जब चंद्रमा पर जाती है तो इन retro reflectors से टकराकर वापस धरती पर आती है। क्योंकि हमें प्रकाश की गति पता है जो कि लगभग तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड है, तो वैज्ञानिक नापते हैं कि यहाँ से जो लेज़र चंद्रमा पर चमकाई वह कितनी देर में वहाँ से वापस लौट कर आई, और यह जो समय है इससे हम पता लगा सकते हैं कि धरती और चाँद के बीच की दूरी कितनी है। उन्नीस सौ उनहत्तर में नासा की चंद्रमा यात्रा के अभियान का नाम था अपोलो 11। उसके बाद अपोलो 14 और अपोलो 15 के एस्ट्रोनॉट भी जब चाँद पर गए तो उन्होंने भी वहाँ दो और retro reflector छोड़ दिए। इसके अलावा रूस ने भी दो रोबोट चाँद पर भेजे, लूनोखोड 1 और लूनोखोड 2, जो कि retro reflectors ले गए थे। इस तरह आज के समय चंद्रमा पर पाँच retro reflectors हैं जो काम करते हैं और इनका इस्तेमाल वैज्ञानिक अलग-अलग जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए करते हैं। जैसे कि इन ऑब्जर्वेशन से हमें पता चला है कि हमारा चंद्रमा हर साल धरती से 3.8 सेंटीमीटर दूर होता जा रहा है। तो अगर पृथ्वी पर खड़े होकर हम चंद्रमा की कक्षा का चित्र बनाएँ तो वह एक सर्कल नहीं होगा। चंद्रमा की कक्षा दरअसल एक स्पाइरल के जैसी है जो हर साल 3.8 सेंटीमीटर बड़ी होते जा रही है।